चूचू दीबी सुनो कहानिया एक दिन मिस डॉर्थी ने कक्षा में एक घोशना की बच्चों, कल स्कूल में चित्रकारी की एक प्रतियोगिता होने वाली है तो तुम सबको एक-एक आकार चुनना होगा और उन आकारों की मदद से कुछ चीज़ें बनानी होगी जो सबसे अच्छा चित्र बनाएगा, उसे इनाम मिलेगा सभी बच्चे बहुत उत्साहित थे मैं बनाऊंगी उन चीजों को, जो है चोकोर और मैं बनाऊंगा वो चीजी, जो है आताकार जो चीजे मैं बनाऊंगा, वो होंगी अंडाकार चूचू को कुछ समझ नहीं आ रहा था वो सोच में पढ़ गई थी कि कौन सा आकार चुने ची को चोकोर आकार की चीजें बनाएगी ची का आताकार चीजें बनाने वाला है और कसली की चीजें अंडाकार होंगी मैं कौन सा आकार चुनू जब चूचू घर पहुंची, तो उसने अपनी मा को प्रतियोगिता के बारे में बताया मा, कहल स्कूल में चितरकारी प्रतियोगिता है मुझे वो चीजें बनानी हैं जो किसी आकार की होंगी मैं कौन सा आकार चुनू चूचू की मा बहुत मददगार थी उन्होंने चूचू की समस्या सुलजाने में मदद की चूचू, क्यों न तुम अपने आसपास नजर घुमाओ और जरा देखो तुम्हें कौन सा आकार नजर आ रहा है फिर तुम अपनी पसंद का कोई भी आकार बना सकती हो अच्छी तरकीब है मा तो चूचू ने इर्दगिर्द देखना शुरू किया ये टीवी आयता कार है दरी है चोकोर और मीज पर रखा ये तर्बूज है गोल मुझे पता है मैं क्या बनाऊंगी मैं बनाऊंगी एक गोल तर्बूज चूचू, क्या तुम और चीजों के बारे में सोच सकती हो जो आकार में गोल हो और दिखने में भी अच्छी हो चलो, अब जरा सूच कर बताओ मुझे और थोड़ा दिमाग लगाओ कि क्या हो सकता है तुम उनमें सो कुछ बना सकती हो चूचू ने इसके बारे में सोचा और जल्ड ही उसके दिमाग में बहुत सी गोल चीज़ें आ गए सूरज गोल है, चांद गोल है केक और पीट्सा भी गोल होते है स्कूल बस के पहिये भी गोल है और पापा की कार के भी तो एक बच्चे का चेहरा भी तो अच्छा और गोल होता है जिन गुबबारों से हम खेलते है और जो आइसक्रीम स्कूप्स हमें पसंद है वो भी तो गोल ही होते है चूचू ने चित्रकारी प्रतियोविता के लिए इन में से कुछ चीज़ें बनाने के बारे में सोचा फिर चूचू की मा के पास उसके लिए एक और तरकीद थी चूचू गोल चीज़ें बनाने के बचाए क्यों ना तुम एक ऐसा चित्र बनाओ जिसमें बहुत सारी गोल चीज़ें हो हाँ एक चित्र जिसमें बहुत सी गोल चीज़ें हो हाँ हाँ चूचू चलो बताओ तुम्ही एक गोल के कहां देखने को मिलेगा गोल गुबारे, एक गोल पीज़ा, एक गोल शहरे वाला खुश बच्चा और स्वादिश्ट आइस क्रीम्स के गोल गोल स्कूप्स मुझे पता है जनम दिन की पाटी में अगले दिन चित्रकारी प्रतियोगिता थी चूचू ने एक जनम दिन पाटी की तस्वीर बनाई जिसमें बहुत सी गोल चीज़ें थी गोल को बारे, एक गोल जनम दिन का केक गोल स्कूप्स आइस क्रीम के गोल पहिये ट्राइसिकल के एक खुश दिल बच्चा गोल चेहरे के साथ एक गोल पीज़ा जिसे सब बाट रहे है और एक गोल सूरज जो आस्मान में चमक रहा है मिस डॉर्थी और जजज़स चूचू के बनाए चित्र से बहुत प्रभावित हुए आप सभी ने उन आकारों के चित्र बनाए हैं जिन्हें आपने चुना है और आप सभी ये बहुत ही अच्छा बनाया है पर चूचू ने सभी गोल आकार के चीज़ों को एक जन्दिन के सीन में दिखाया इसके बाद में इस डॉर्थी ने जीतने वाले के घोशना की बच्चों, तुम सभी ने बहुत अच्छी चित्रकारी की है पर चूचू ने अपनी कलपना का इस्तमाल किया और अपनी चुनी गोल चीज़ों को एक जन्दिन पाटी के सीन में डाल दिया और इसलिए जाज़स ने चूचू को इनाम देने का फैसला किया है बहुत अच्छे चूचू धन्यवाद चूचू का इनाम था एक गोल चॉकलेट से भरा डिबबा मा, मैं अपना इनाम आपके साथ मातूंगी आखरकार आप ही ने तो मुझे सोचने में मदद की थी और अपनी करपना से बनाने को कहा चूचू मा के साथ चॉकलेट से को बांट कर बहुत खुश थी और वो अपने आपको भागयशाली मान रही थी कि उसकी मा ने उसे सिखाया कि करपना का इस्तमार कैसे करना है कसली हमेशा शेखी मारता था और अपने दोस्तों को नीचा दिखाता था हेई चीका तुम तो बहुत सलो हो तुम मुझसे तेज नहीं भाग सकते ओ चूचू तुम तो बिलकुल मेंडग जैसे गाती हो क्या तुम नहीं चाहती कि तुम मेरे जैसा अच्छा गाओ चाचा तुम्हे तो डांस भी नहीं आता जरब मुझे देखो, मैं कितना अच्छा डांस करता हूँ चीकू, तुम्हां ये ड्रॉइंग तो बहुत ही बेकार है जरब मेरी ड्रॉइंग देखो, क्यों है न ये शांदार कसली की रूखी बातों से उसके दोस्तों को हमेशा बहुत बुरा लगता था काश कसली हमसे इतने रूखेपन से बात ना करता, हाँ, काश वो समझ पाता कि उससे हमें कितना बुरा लगता है एक दिन चूचू और उसके दोस्तों नी टैलेंट डेमी हिस्सा लेनी का फैसला किया, जो उनकी स्कूल में होने जा रहा था चूचू ने बहुत अच्छा गाया और पहला इनाम जीता चीकू को भी बहुत ही प्यारी पेंटिंग बनानी के लिए इनाम निला और चीका और चाचा कुछ रेस में जीते उनका एक ही दोस्त ऐसा था जो कुछ भी नहीं जीत पाया वो था कसली और उसे इस बात का बुरा लग रहा था पस एक मैं ही हूँ जिसने कोई भी इनाम नहीं जीता और मैं सोचता था कि मैं बेस्ट हूँ पर चूचू और उसके दोस्तों ने कसली का मजाग नहीं उड़ाया बलकि वो लोग उसके पास गए और उसे खुश करने की कोशिश की कसली उमीद मत चोड़ो बाद में कई और कॉम्पिटिशन्स होंगे जिनमें तुम हिस्सा ले सकते हो जल्दी ही एक डांस कॉम्पिटिशन होने वाला है हम उसमें हिस्सा ले रहे हैं तुम अच्छे डांसर हो हम जरूर जीतेंगे अगर तुम हमारी टीम में आ जाओ तो कसली चूचू की टीम में शामिल हो गया और सब मिलकर प्राक्टस करने लगे आओ चलो मैंनद करके जीतने में एक दूसरे की मदद करे चूचू और उसके दोस्तों ने धूम मचा दी उस डांस कॉम्पिटिशन की शो में हुरे! सबको हमारा डांस पसंद आया उनकी टीम का डांस सबसे अच्छा था इसलिए उन्हें पहला इनाम मिला ये! हमारी टीम जीत गई हाँ कसली, हम जीत गए क्योंकि हमने अपना बेस्ट दिया और जीतने में दूसरे की मदद की एक टीम में मिलकर काम करने का यही तो फायदा होता है। कसली ने फिर कभी किसी का मजाग नहीं उड़ाया। वो तो चूचू जैसा बनना चाहता था दूसरों की हिम्मत बढ़ाकर। उसने सीखाकी, धीरज रखकर, दयालू बनकर और प्यार से दूसरों की खासियत बाहर लाई जा सकती है। उसरों की खासियत बाहर दूसरों की खासियत बाहर सकती है।